नागरिकता संशोधन अधिनियम को लेकर जिस तरीके से एक भ्रांतियाँ पूरे देश में फैलाई गई, कहीं ना कहीं उसी को देखते हुए भारतीय जनता पार्टी आगरा महानगर अध्यक्ष भानु महाजन के नेतृत्व में पूरे शहर में एक जागरूकता कैंपेन चलाया जा रहा है। किस तरह का जागरूकता कैंपेन है, मेरे साथ में अध्यक्ष जी। अध्यक्ष जी, क्या कुछ कहना चाहेंगे, किस तरह का पूरा कैंपेन चलाया जा रहा है और डोर टू डोर जो एक प्रयास हो रहे हैं वो किस तरह के हैं?
नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 देश में छठी बार ये अधिनियम का पारित हुआ है आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में। इसके जो विपक्ष के द्वारा जो जनता को गुमराह किया जा रहा है, हालाँकि जो गांधी जी ने जो रास्ता दिखाया था कि देश के विभाजन के बाद भी हमारे जो हिंदू, सिख, पारसी, जैन, बौद्ध, हमारे जो भी ऐसे साथी बंधु विभाजन के बाद भी जो दोबारा अपने देश आकर नागरिकता लेने चाहेंगे उनको नागरिकता देश देगा, ऐसा उन्हीं का काम को लेकर आगे हम लोगों ने जाने का संकल्प किया। मोदी जी के नेतृत्व में ऐसा एक संशोधन अधिनियम पारित हुआ और वो बिल से एक्ट के रूप में नीचे तक पहुँचा, परंतु विपक्ष ने लोगों को गुमराह करके एक भयावह माहौल बनाया और एक कहीं ना कहीं दंगे की एक विवादित स्थिति पूरे देश को, पूरे प्रदेश को उसमें झोंकने की खड़ी कर दी। एक जो हमेशा से हिंदू मुस्लिम में जो हमेशा एकता, कौमी एकता एक रही है, उसको भी कहीं ना कहीं खंड खंड करने का उन्होंने गुमराह करके इसका काम किया। इसके निमित्त ही शीर्ष नेतृत्व ने निश्चय किया कि भारतीय जनता पार्टी का प्रत्येक कार्यकर्ता जो कि राजनीति नहीं राजनीति के लिए काम करता है, जन जन जाकर अभियान चलाएगा, डोर टू डोर संपर्क करेगा और उस संपर्क के तहत ही आज जो हमारा जनसंपर्क पहला अभियान है उसके निमित्त ये अभियान की आज लॉन्चिंग है। और आज हमारे जितने भी महानगर से लेके महानगर पदाधिकारी हों, प्रदेश क्षेत्र पदाधिकारी हों, हमारे पार्षद हों, हमारे मंडल के अध्यक्ष हों, हमारे चाहे विधायक हों, सांसद हों, महापौर हों, ऐसे करके सभी हमारे प्रमुख लोग, पार्टी के कार्यकर्ता प्रत्येक वार्ड में इस संपर्क अभियान को लेकर डोर टू डोर संपर्क आज से उन्होंने शुरू करा और 20 तारीख तक ऐसा चलेगा, जिसके निमित्त ऐसे हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी को ये हमने पोस्ट कार्ड बनवाकर इसको पोस्ट करवाएँगे, धन्यवाद देंगे उनको और कहेंगे कि प्रत्येक नागरिक जनता जनार्दन आपके साथ खड़ी है और इसी प्रकार आप देश का नाम गांधी जी के जो काम है, कुछ लोग गांधी जी का नाम रखकर देश को बदनाम कर रहे हैं तो कुछ हम लोग प्रधानमंत्री जी और योगी जी के नेतृत्व में, आदरणीय मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में गांधी जी के जो काम थे जो कि अधूरे रह गए थे उनको पूरा करके देश का नाम आगे विश्व में लेकर करने का काम कर रहे हैं। इसी के लिए भारतीय जनता पार्टी का प्रत्येक कार्यकर्ता संकल्पित है और ये जनसंपर्क अभियान उसी की एक छोटी सी कड़ी है जिसमें आगरा से प्रत्येक नागरिक प्रधानमंत्री जी को ये पोस्ट कार्ड के माध्यम से संदेश देगा कि आगरा पूरा जो है उनके हर फैसले के संग, हर ऐसी योजना जो देश हित में उसके संग खड़े हैं। धन्यवाद।
सुनिए, क्या वो आ, कुछ कहना चाहते हैं? आ, पहले तो मैं एक सवाल मेरे जहन में ये उठता है कि मुलायम सिंह की पुत्रवधू हैं अपर्णा यादव, उन्होंने कहीं ना कहीं जैसे विरोध करने वालों में सपा भी है, समाजवादी पार्टी भी है, तो उन्होंने कहा है कि कहीं ना कहीं हमारे नेताओं को इसको पढ़ना चाहिए कि सी ए ए है क्या। तो क्या समझते हैं कि विरोधी खुद नहीं समझ पा रहे हैं और विरोध कर रहे हैं जिस तरीके से इस नागरिकता कानून को दोनों ही सदनों में एक विधिवत तरीके से पास किया गया?
देखिए, इस देश का एक बड़ा दुर्भाग्य है कि कुछ राजनीतिक दल उनको केवल वोटों के अलावा कुछ समझ में नहीं आता, राष्ट्र और धर्म उनको समझ में नहीं आता। तो वो राजनीतिक दल बिना उसे पढ़े हुए, बिना उसे समझे हुए, बिना उसे जाने हुए मात्र एक समाज विशेष को भ्रमित करने का प्रयास कर रहे हैं और उसकी आड़ लेकर देश में एक अराजकता का माहौल बनाना चाहते हैं। हालाँकि जो लोग अब पढ़ने लगे और समझने लगे, चाहे किसी भी पार्टी में हो, चाहे कांग्रेस में हो, चाहे सपा बसपा में हो, चाहे किसी भी पार्टी में हो, वो लोग आज महसूस कर रहे हैं कि जानबूझकर एक भ्रम का वातावरण पैदा किया जा रहा है। सच्चाई यह है, इस नागरिक संशोधन विधेयक से मात्र उन लोगों को नागरिकता दी जानी है जो अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश के धार्मिक आधार पर जिन लोगों का उत्पीड़न हो रहा है, इस नागरिक संशोधन विधेयक के आधार पर इस देश के किसी भी नागरिकता को नहीं छीना जाएगा। जो इस देश में नागरिक हैं वो नागरिक बने ही रहेंगे। इस देश में जिनके जो अधिकार हैं वो अधिकार बने ही रहेंगे। उन अधिकारों में किसी प्रकार की कोई कमी या कटौती नहीं होगी। लेकिन एक ऐसा भ्रम फैला कर वातावरण पैदा किया जा रहा है, एक हवा खड़ा किया जा रहा है कि ना जाने क्या घटना घटित होने वाली है, क्या कुछ तूफान आने वाला है, कुछ वर्ग विशेष के साथ क्या अन्याय होने वाला है। इसलिए एक भ्रम फैलाकर, एक गुमराह करके वर्ग विशेष को सड़कों पर उतारना, और वो वर्ग विशेष के लोग भी ये समझने लगे कि सच्चाई कुछ और है। लेकिन जिन लोगों ने भ्रम का वातावरण फैलाया, इस देश की जनता उनको सबक सिखाना जानती है।
जी।
इस देश के कार्यकर्ता जानते हैं कि उनको कैसे सबक सिखाया जाए, उनको कैसे बेनकाब किया जाए। भारतीय जनता पार्टी ने आज निर्धारित किया, उद्देश्य बनाया है कि उन चेहरों को हम बेनकाब करेंगे और इसीलिए भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता लोगों के घरों में जा जाकर बता रहे हैं कि किस प्रकार का वातावरण बनाने का प्रयास इस देश के उन राजनीतिक दलों के द्वारा किया जा रहा है जिनके राजनीतिक धरातल खिसक चुका है और राजनीतिक रोटियां सेकने का एक ऐसा निर्लज निर्लज्ज प्रयास हो रहा है जो हर दृष्टिकोण से शर्मनाक है।
डर का माहौल जो बनाया गया, कहीं ना कहीं उससे जो मुस्लिम समाज की अगर बात की जाए तो उनकी बस्तियों में किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी जाएगी, उनकी बस्तियों में जाकर किस तरीके से इस पोस्टकार्ड अभियान को चलाएगी, क्या कुछ प्लान किया है उसके लिए?
सबसे पहले तो Arth News के माध्यम से मैं पूरे अपने आगरा महानगर भारतीय जनता पार्टी की ओर से आगरा की जनता को अंग्रेजी नववर्ष की हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं। दूसरा, आगरा की जनता को और अपने सभी देवतुल्य कार्यकर्ताओं को, नेताओं को एक साधुवाद भी, आभार भी कि भले ही प्रदेश में आसपास के शहरों में भयावह माहौल हो, कुछ जगह छिटपुट हिंसा की घटनाएँ भी हों, पर आग, परंतु आगरा ने पूरे देश में एक शांति का संदेश दिया, कौमी एकता का संदेश दिया, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई की एकजुटता का संदेश दिया और एक सुशासन और एक अच्छे प्रशासन का परिचय जो दिया, इसके लिए पूरे जनता जनार्दन को, भारतीय जनता पार्टी महानगर को बहुत बहुत की तरफ से बहुत बहुत आभार और धन्यवाद। इसी प्रकार हमारी चाहे मुस्लिम की समाज की बस्तियाँ हों, चाहे नाई की मंडी हो, मंटोला हो, वजीरपुरा हो, जितने भी हमारी मुस्लिम समाज की बस्तियाँ, वहाँ पर अल्पसंख्यक मोर्चा और संग में भारतीय जनता पार्टी के प्रत्येक कार्यकर्ता उनके संग जुट के संकल्प लिया है कि डोर टू डोर जाएंगे, मुस्लिम भाइयों को भी जागरूक करेंगे। विपक्ष ने जो गुमराह करने का काम दिया है, तो हम लोग जो कि पार्टी का कार्यकर्ता प्रत्येक संकल्पित है राष्ट्रनीति के लिए, तो उनको सदमार्ग में लेकर चलने का, उनको इसके जो जैसा आदरणीय सुरेंद्र गुप्ता जी ने बताया कि ये इसका जो मेन शरणार्थी को नागरिकता मिले, जो पीड़ित इस देश में आया है शरणार्थी बनके, उसको नागरिकता मिले, जो ये इसके लिए अधिनियम बना है वो सही विषय को पहुंचाना। प्रत्येक मंडल में ऐसे ही संयोजक बनाए गए हैं जो ऐसे शरणार्थियों को भी चिन्हित कर रहे हैं। शरणार्थियों घुसपैठियों को इनको चिन्हित करने का काम भी भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता करेगा कि शरणार्थियों की ओर में कोई घुसपैठिया ना आ जाए, कोई जासूस ना घुस जाए, जो भयावह माहौल पैदा कर रहे हैं ऐसा कोई ना घुस जाए, तो उस घुसपैठियों को नागरिकता या उस घुसपैठियों को घुसपैठिए बनकर चिन्हित करना और शरणार्थी को नागरिकता मिले उसे कोई दिक्कत ना आए, इसका भी संकल्प का काम भारतीय जनता पार्टी का प्रत्येक कार्यकर्ता करेगा। इसके तहत ये नियम चल रहा है और बहुत सफल हर जगह, हर वर्ग, हर समाज, चाहे मुस्लिम हो, पारसी हो, बौद्ध हो, कोई भी ऐसा अपना व्यक्ति किसी भी समाज का हो, तो उस सब तक ये बात जानकारी जा रही है।
एक एक सवाल और है आपसे, उत्तर प्रदेश सरकार की बात की जाए तो किस तरीके से जो हिंसात्मक वातावरण बना रहे हैं, जिन्होंने अराजक माहौल बनाया है, जिन्होंने सरकारी प्रॉपर्टी की क्षति की है, उन लोगों को किस तरीके से कड़े निर्देश उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने दिए हैं और क्या कुछ उनसे जो एक निर्देश दिए हैं शासन प्रशासन को कि वसूली तक की जाएगी अगर वो इस हिंसा में शामिल हुए तो।
बहुत स्पष्ट है, इस देश का कानून है। उत्तर प्रदेश सरकार उस कानून को लागू करने के लिए प्रतिबद्ध है। ऐसा नहीं हो सकता कि कोई व्यक्ति अराजकता करे, जनता की संपत्ति को नुकसान पहुंचाए, पब्लिक प्रॉपर्टी को डैमेज करे, ये सरकार बर्दाश्त करने की स्थिति में नहीं है। अतः ये सरकार इस देश के कानून को, कानून के प्रावधानों को पूरी शक्ति से लागू करेगी और जिन लोगों ने अराजकता का माहौल फैलाया, प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाया, जनता की संपत्ति को नुकसान पहुंचाया, उनसे ही उनको चिन्हित किया जा रहा है, उनको इंगित किया जा रहा है और उनसे ही इस देश के कानून के तहत ही, अलग से कोई नियम कायदे नहीं है, जो इस देश में कानून लागू है, जिस देश के सर्वोच्च न्यायालय के जो दिशा निर्देश हैं उनका पालन करते हुए, उनका परिपालन कराते हुए ऐसे लोगों से जो नुकसान हुआ है उसकी भरपाई की जाएगी और किए जाने का प्रयास किया जा रहा है। एक ज़िले में तो आया है, जब कुछ लोगों ने नुकसान किया, उनको नोटिस जारी किए गए भरपाई करने के लिए, तो उनके कुछ लोगों ने इकट्ठा होकर छः लाख से अधिक की धनराशि जमा कराई जिलाधिकारी महोदय को और इस प्रकार उन्होंने जो भरपाई की थी वो उन्होंने ख़त्म किया। वह संदेश पूरे प्रदेश में गया, पूरे देश में गया कि जिन लोगों ने नुकसान पहुंचाया, नुकसान मत पहुंचाइए, आपको संवैधानिक रूप से, लोकतांत्रिक रूप से विरोध करने का अधिकार है, विरोध करिए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप संपत्ति को नुकसान पहुंचा के हिंसा को आंदोलन का स्वरूप देकर ये बर्दाश्त नहीं किया जा सकता।
शुक्रिया अर्थ न्यूज़ से चर्चा करने के लिए। तो कहीं ना कहीं नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 को लेकर <clears throat> भारतीय जनता पार्टी लोगों तक जा रही है, डोर टू डोर लोगों को समझाने का प्रयास कर रही है कि यह जो संशोधन किया गया है वो नागरिकता देने के लिए किया गया है, किसी की नागरिकता छीनने के लिए नहीं। उम्मीद यही करते हैं कि लोगों की जो सोच है उसमें परिवर्तन आएगा, जो हिंसात्मक वातावरण बनाया है देश में, जो अराजक माहौल बनाया है उसको नहीं बनाएंगे। कैमरे के पीछे आर्यन बघेल, में करतार सिंह बघेल, अर्थ न्यूज़।
भारतीय जनता पार्टी जिंदाबाद। भारतीय जनता।